हाई दिस इस मनीशा सिंग स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पर फ्रेंट्स आई होप कि आप सब बहुत अच्छी से अपनी त्यारी को कर रहे होंगे और आज मैं आप सभी के लिए लेकर आए हूँ एक और जबरदस्त गवर्मेंट जॉब की अपडेट जो की पुलिस की रिकूट्मेंट होने वाली कॉंस्टेबल की पोस्ट के रिगार्डिंग जे एससी की तरफ से ये रिकूट्मेंट निकल कर आई है 2024 के रिगार्डिंग तो आज की इस वीडियो में हम लोग complete detail वे में इसके उपर discussion करने वाल है इसका कितना पोस्ट आया है, selection process क्या है, eligibility criteria, complete detail वे में हम लोग discussion इसके उपर करने वाल है तो अगर आप भी इसको लेकर interested हो तो वीडियो को last तक जरूर देखना ये all इंडिया की वेकेंसी है, male female दोनों ही candidates अप्लाई करेंगे तो चलिए friends, अब ज़्यादा time waste नहीं करते हैं हम लोग, फटा फट से discussion को start कर लेते हैं As I told you earlier कि जारखन police constable की recruitment आई है, JSC यानि जारखन staff selection commission के थूँ ये exam conduct कराई जाएगी overall अगर post की बात करें कि कितना post के उपर ये vacancy रहने वाला है 4919 seats मतलब 5000 के approximately seat पर vacancy आई है, regular seat की बात करें तो 3799 है and backlog के लिए 1120 seats रहने वाली है form apply करने की जो date है na starting date है 15th of January 2024 and last date to apply है 14th February 2024 you should not have to wait for 14th of February आप जैसे ही ये form online होने start होगा 15th January से आप apply कर सकते हो ताकि बाद में server issue आपको face नहीं करना परें form की जो fee रहने वाली है friends, general OBC and EWS के लिए 100 rupees वहीं पर ACST की बात करें तो 50 rupees बस form की fee रहने वाली है age limit की अगर बात करें की age limit कब से calculation होगा your age will be calculated as on 1st August 2023 minimum age 18 years and maximum रहेगा 25 years मतलब 18 से 25 साल तक के जो भी candidate है apply कर सकते हैं वहीं पर बात की जाए कि relaxation भी मिलेगा क्या जी हाँ जरूर मिलेगा OBC को 3 years का and ACST को मिलता है 5 years का और other जो भी categories है वो एक बार notification डाउनलोड करके अच्छे से आप एक बार देख लेना qualification की ज़्यादा कुछ demand नहीं simply जो 10th pass out candidate है इंडिया के recognized school board university से वो सब यहाँ पर eligible रहने वाले doesn't matter कि आपका क्या percentage है 10th में बस pass out candidate apply कर सकते हैं चलिए आगे अब हम लोग बात कर लेते हैं basic तो सारी जानकारी हमें हो जुकी है अब यह जानना है friends कि आपका जो मतलब कैसे किस किस stage से गुजरने के बाद आपका selection होगा your selection will be dependable on major four stages at first stage you have to clear written exam offline paper होगा pen and paper mode पे और जो other state के candidate जैसे की Bihar, UP और आपको Rajasthan, Punjab यह सभी apply कर सकते हैं आपको पता है All India की vacancy है तो आपका जो paper होगा न वो offline होगा तो आपको जारखन में जाके ही इसका paper आपको देना होगा secondary होगा आपका physical वो clear करने के बाद DV यानि document verification होगा lastly medical के बाद आपको आपकी joining letter जो है दे दी जाएगी तो joining letter तक पहुँचने से पहले जो भी stage से गुजरना होगा अब आप लोग उस पर detail वे में discuss कर रखेंगे कि आपका exam का क्या pattern होगा तो friends आपका जो exam होगा न उसमे paper 1 और paper 2 होगा overall 200 questions दोनों ही paper से 100-100 questions paper 1 के बात करूँ तो reasonable या tribal मतलब छेतरी है या फिर जो जन जाती है भासा होती है उसके आपको 100 questions रहेंगे 100 marks के लिए time रहेगा 2 hours का negative marking 1 mark रहेगा पर जो भी एक गलत करोगे तो आपका एक marks कर जाएगा और friends paper 2 में अगर बात करें तो 100 questions रहेंगे 100 marks के लिए time 2 hours negative marking 1 रहने वाला है paper 2 में हिंदी के 50 questions 50 marks के लिए general knowledge के 25 questions 25 marks के लिए numerical ability के 25 questions 25 marks के लिए मतलब कि अभी exam pattern आप समझ गया हो बहुत सारे students का ये query होता है कि मतलब क्या paper 1 paper 2 same day पे होगा जी हाँ same day ही होगा एक ही दिन आपका जो भी center रहेगा वहाँ पे पहले आपको दो घंटे का paper 1 होगा उसके बाद lunch break या जो भी होता है फिर एक घंटे के gap के बाद आपका paper 2 conduct करा लिया जाएगा so I hope कि exam pattern आप better way में समझ पाए होंगे तो जब आप exam clear करोगे तो फिर आपका होगा physical तो आएगे हम लोग देख लेते हैं physical का क्या eligibility criteria यहाँ पे रहने वाले है तो दोनों ही candidates के लिए बताऊंगी male and female दोनों के लिए सबसे पहले height देख लेते है male के लिए minimum height की क्या requirement है 160 cm, females के लिए 148 cm test only for male candidates 81 to 86 cm उसके बाद आपका physical efficiency test होता है जिसमें सारीरिक शमता के लिए आपको running होगी तो running होगा 10 km in 60 minutes मतलब एक घंटे में 10 km की दौल लगानी होगी male candidates को वही पर आदे घंटे में 5 km की दौल लगानी होगी female candidates को so I hope की physical criteria भी आप अच्छे से समझ गया होगे तो physical के बाद होगा आपका DV उसके बाद simple सा medical फिर आपको joining letter दे दी जाएगी तो जैसा आपको बता दिया है कि exam center जहारखन में होगा और जहारखन police constable की recruitment है तो आपको जहारखन के different different जो district होगा उसमें जाके serve करना पर सकता है और serve करोगे तो salary क्या मिलेगी अभी मैं बता देती हूँ आपको आपके क्यो starting salary होती है friends 21,700 उपीस से starting होती है after perks and allowances per yen की increment के बाद आपको मिलता है 69,100 उपीस मतलब 70,000 के करीब आपकी salary हो जाती है बाद में तो इसको ध्यान में रखते हुए आप अपने त्यारी की speed को boost कर दो कि जब form out हो चुका है तो जल्दी exam भी conduct करा लिया जाएगा तो त्यारी ऐसी रखनी है friends कि एक बार में एक seat तो आप अपना आचीव कर ही लो और अगर इसके बारे में मैंने जो कुछ भी आपको बताया है आप अच्छे से नहीं समझ पाई हो कुछ queries वगरा रह गया हो comment section में आके पूछो और इसका official notification जो आया है मैं अपने telegram channel पर post कर दूँगे तो आप वहां पर जाके मुझे follow कर सकते हो मेरे telegram channel facebook page और instagram सब का link description box में provide कर दिया गया है वहां पर जाके आप मुझे follow कर सकते हो और अगर video पसंद आई हो तो भर-भर के like कर देना अपने friends के साथ इस video को share कर देना ताकि उनको भी इस informative जो government job की update है उसके बारे में पता चल सके मेरे channel को subscribe करके आप notification bell को all पे set करके ही जाना ताकि सारे new video सबसे पहले आप सभी तक पहुँच पाए तो मिलूंगे आप से फिर से किसी government job की update के साथ तिल देन stay tuned bye bye take care